जेहिंद, दोस्तों मेरा नामे राज आप देख रहे हैं हमारा योट्यूब चैनल इलेक्त्रिक लोचा जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे पास यह बोड है इन्वर्टर एसी का यह Magmit का PCB है बहुत सारी inverter AC वाली कमपनिया इस PCB को यूज़ करती है यहाँ पर आप देखोगे यह PCB AC मोटर वाला है आउट्डोर में AC मोटर यूज़ की जारती है इंडक्शन मोटर मतलब और इसमें 2 MC होते है इसमें H15 का error आ रहा है शायद तो हम देखेंगे चेक करेंगे कि यह ऐसा error क्यों दे रहा है अभी सात्यों आप देख सकते है बोर्ड हमारे सामने है हम power देते है यहाँ power LED on हुई है red में तो हम देखेंगे यह error देगा एक दो तीन चार पांच छे साग आठ एट टाइम अभी यह blink कर रहा है और भी error दे सकता है अभी आप यहाँ पर जैसा द्यान देंगे तो यहाँ पर एक और micro controller है और इसकी LED भी यह वाली blink करती है जो अभी blink नहीं हो रही है LED तो blink नहीं हो रही है हो सकता LED खराब हो यह वाला जो micro controller है वह इस वाले micro controller को information देता है sensors के बारे में और वह information serial data में होती है जो pin number 2 से out होती है यह आप देख सकते हैं चोटा DSO है DSO on हो चुका है और अभी हमने इसकी prob का कुछ नहीं किया है इसलिए हम यह multimeter की prob के साथ ही इसको use करेंगे तो हम DSO से साथ ही इसको अब check करेंगे तो सबसे पहले एक prob हम यहाँ रख लेंगे ground पर तो आप देख सकते हैं ground पर हमने रख लिया है और तीन वोल्ट चेक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि तीन वोल्ट यहाँ पर आ रहे है DSO में लाइन उपर जा रही है तीन वोल्ट तक और 3.3 वोल्टेज यह DSO दिखा रहा है वोल्टेज काफी अकुरेट दिखा रहा है हम यहाँ पर चेक करेंगे यह आप देख सकते हैं इसकी जो सीरियल आउट पिन है वह दो नमबर है तो दो नमबर पिन इस रेइश्टेंस के साथ कनेक्ट है तो हम यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर भी आप देख सकते हैं 3.3 वोल्ट आ रही है कोई भी पल्स नहीं आ रही है और इस तरफ देखेंगे तो यह रेजिस्टेंज के इस तरफ 3.3 वोल्ट है और कोई भी पल्स यहां पर नहीं आ रही है तो इसका मतलब साथियो यह IC खराब है काम नहीं कर रही है तो इस IC को हम सबसे पहले बहार निकाल देंगे आप देख सकते हैं यह हमारे पास नहीं IC है और इस IC का नंबर 8S103F3P6 है तो यहां से हम एक IC ले लेंगे इसके लिए माइग्रो कंट्रोलर है साथि हो यह यह आप देख सकते हैं हम एक IC ले लेंगे इसके लिए इसको हम भार निकालेंगे सबसे पहले खराब वाली IC को आप देख सकते हैं यह IC हमने भार निकाल दी है माइग्रो कंट्रोलर अब हम यहाँ पर नया MIC कंट्रोलर लगाएंगे एक नमबर पिन आप देख सकते हैं इस तरफ है तो हम एक नमबर पिन इसकी इस तरफ करके यह नया MIC कंट्रोलर यहाँ पर लगा देंगे तो यहां पर साथी हम यह निया माइक्रो कंट्रोलर लगा देंगे इस तरह से आप देख सकते हैं आप देख सकते हैं नया माइक्रो कंट्रोलर यहां लग चुका है अभी साथियों आप देख सकते हैं हमने यहां पर नया माइक्रो कंट्रोलर तो लगा दिया है लेकिन इसे ओन करेंगे तो भी यह ओन नहीं होगा अभी जैसे हम आपको ओन करके दिखा देते हैं आप देख सकते हैं फावर आ चुकी है। बेकिन यहा वाली LED कोई भी glow नहीं कर रही है। आप देख सकते हैं। यहा वाली LED एरर भी देगी अभी। यह शुरू कर दिया इसने Yukत – लेकिन यह वाली अभी भी दिलिंग नहीं कर रही है। यह तो पुराना था खराब हो गया होगा लेकिन यह micro controller नया है तो इसके अंदर software नहीं है फ्लेश नहीं है इसकी तो हम इसे फ्लेश करेंगे अभी तब यह काम करेगा प्रोग्राम करने के लिए आपको जर्रत पड़ेगी एक इस तरह के programmer की यह ht link v2 है छोटा सा यह आपका देड़ 200 रुपे का करीब आ जाएगा और connect करने के लिए हमें चाहिएगी wire आप देख सकते हैं यह wire हमें connect करने के लिए चाहिएगी तो यह चालू है board इस तरह से आपको यह programmer चाहिएगा connect कैसे करना है वो हम दिखाते हैं आपको board आफ कर देते हैं तो आप देख पा रहे हैं यह वाली जो तीन पिन है यह इसको program करने के लिए हैं और यह programmer देखेंगे तो इस programmer में बहुत सारी पिन है इसके अंदर single wire interface है तो यह single wire interface की पिन है यह वाली पिन इसकी तीन नंबर पिन हम इस पिन से connect करेंगे reset पिन यहाँ पर नहीं है ground ग्राउंड के साथ connect करेंगे 3.3 3.3 के साथ connect करेंगे ऐसा हम connect करेंगे इसको अब ही आप देख पा रहे हैं साथियो यह वाली जो red पिन है इसको हम 3.3 वोल्ट से connect कर देंगे और यह ब्राउंड है इसे हम ground बना लेंगे यह ground है आप देख सकते हैं यहाँ पर यह 3.3 ground यह थोड़ी सी लूज है पिन इस तरफ से देखते हैं यह ground है यह 3.3 है और उसके बाद आप देखेंगे यह वाली SWIM SWIM यहाँ हम connect कर देंगे यलो हमारी SWIM है और reset pin के लिए हम एक वायर अलग से ले लेंगे अच्छा इसमें भी reset है तो हम इसको swim orange कर लेंगे और reset pin भी इस IC में connect करनी होगी तो यह हम सेम इस तरह से यहाँ भी connect कर देंगे यह ground है और यह 3.3 है और आप देखेंगे हमने यहाँ orange यूज की है तो orange SWIM है यह connect का हमने कर दिया इसे हम अपने laptop से connect करेंगे और यह जो reset pin है यह आप देखेंगे यहाँ पर जो यह capacitor लगा हुआ है यहाँ आप इसे shoulder कर देंगे यह आप देख सकते हैं यह इसकी चार नमबर पिन पर आईसी की चार नमबर पिन पर हम इसे connect करेंगे reset को आप देख सकते हैं हमने connect कर दिया है और यहाँ पर हम इसे और हम इसे अपने computer की laptop की USB के साथ connect कर देंगे आप देखेंगे अवाज भी आईए और यहाँ पर light glow हो गई है blue color की light यहाँ पर glow कर रही है तो हम इसे छोड़ देंगे और अब आपको लेकर चलेंगे अपने computer की screen पर सबसे पहले आप अपना browser खोलेंगे browser खोलके आप उसमें search करेंगे stvpstm8 यह आपको search करना है और यहाँ पर इस तरह से आपको मिल जाएगा stvpstm8 यह इस microcontroller की website है जहाँ से हमें यह software डाउनलोड करना है यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा है get latest तो हम get latest पर जब click करेंगे तो आप देख सकते हैं इस तरह का एक agreement आएगा accept करना है आपको और फिर यह आपसे login मांगेगा तो आपको login कर लेना है हम यहाँ से login कर देंगे आप देख सकते हैं यहाँ पर यह download शुरू हो चुका है और यह download हो चुका है हम यहाँ से फिर folder open करेंगे यहाँ folder पर click करकर और आप देखेंगे यह हमारे पास folder download हुआ जिप extract करेंगे extract होने के बाद हमें यहाँ यह application दिखाई देगी तो हम इस पर double click करेंगे इस तरह से यह है आपके पास सामने setup आजाएगी आपको yes yes करते जाना है कहीं भी आपको no नहीं करना है यहाँ पर आपको आप देख सकते हैं disclaimer दिया है तो आपको accept करना है और next next करते जाना है तो आप देख सकते हैं install हो चुका है हम यह close कर देंगे सब आप साथिव आपको यह stvp open कर लेना है यहाँ पर आपके पास इस तरह की एक window खुल जाएगी सबसे पहले आपको configure पर click करना है यहाँ से आपको यह open करना है आप देखेंगे यहाँ से usv select होना चाहिए और यहाँ पर st link programmer जो हमने आपको दिखाया और swim में आपको आना है क्योंकि हमारी ic swim time का communication करती है तो swim में हम आएंगे और यहाँ पर हम ic number find करेंगे इस list में आप देख सकते हैं stm 8 s पर हम जाएंगे s में आ चुके हैं 103k हमारी क्या है 103k ic है हम इसे select कर लेंगे ok कर देंगे open हो जाएगा अब हमें क्या करना है इसके अंदर file open करनी है जो हमने पहले से इस ic को read करके रखा है वहवाली तो आप देखेंगे यह default कहीं पर चला गया है program x option x इसमें नहीं जाना है हमने यहाँ पर अपनी file रखी है आप देख सकते हैं 8s 103 इसे हम open करेंगे तो htm 8s 103 f3 यहाँ पर है हमारे पास अच्छा यह f3 है तो कोई बात नहीं हम यहाँ f3 करेंगे तो भी same ही रहेगा f3 यहाँ पर हम कर देते हैं configure में जाएंगे और इसके उपर just उपर यह f3 है यह हमने select किया और यह select हो चुका है अब हम यहाँ पर file open करेंगे यह वाली आप देख सकते हैं यह file हमारे पास है आप देख सकते हैं यह open हो चुकी है और अभी हम क्या करेंगे इसको write कर देंगे file को हम program पर जाएंगे और all tab program कर देंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं all tabs on active sector if any अगर और किसी sector में यानि data memory में option byte में कुछ होगा तो वह भी write हो जाएगा current tab भी कर सकते हैं अगर current tab करेंगे तो यही होगा और all tab करेंगे तो फिर सभी कुछ होगा तो all tab कर देंगे आप देख सकते हैं यह write हो चुका है अब हम देखेंगे कि ic on हुआ या नहीं हुआ यह program हो चुकी है लेकिन अभी जब हम इसे disconnect करेंगे तब यह on होगी तो इसकी हम pinे disconnect कर देते हैं यहां से तो अभी आप देखेंगे कि यह on हो चुकी है और इसमें यहां पर LED ब्लिंक कर रही है तो अगर आप ic को read करना चाहेंगे तो कैसे करेंगे एक बारी हम इसे फिर से open करेंगे आप देख सकते हैं open हो चुका है इस बार हम कोई भी file open नहीं करेंगे ic को read करने के लिए हम simple यहां read पर click करेंगे पहले हम देख लेंगे कि सब कुछ सही सट है ic हमारी यहां number ठीक है configure में हम देख लेंगे st link यहां पर select है programmer swym type select है यह ic भी select है sub select है अब हम इसे read करेंगे आप देख सकते हैं हम all tab read कर सकते हैं current tab reading के वक्त हम current tab read करेंगे तो आप देख सकते हैं यहां पर पहले खाली था और अब यहां पर पूरा fill up हो गया है और अभी यहां पर यह hex value fill up हो गया है read करने पर और नीचे आप देखेंगे तो यह 00 है यहां से खाली है अब हम इसे save कर देंगे यहां से हम देख सकते हैं यहीं पर ही यह हमारी save हो जाएगी same location पर हम इसका number लिख देंगे 8S103 F3 यह ic का number है और हम यहां से simple इसको save कर देंगे तो जब हम यहां से open करके देखेंगे तो आप देख सकते हैं कि यहां पर यह file हमारी save हो चुकी है अब आप इसे दूसरी किसी ic में डाल पाएंगे आप देख सकते हैं आप उसे समाल कर रख सकते हैं और नई ic में वो प्रोग्राम डाल सकते हैं यह चोटा सा प्रोग्रामर आपको सरफ लेना होगा आप देख सकते हैं यह स्टी लिंक वी टू है वापिस से हम साथियो इसे on करेंगे और हम DSO से चेक करेंगे आप देख सकते हैं यह LED अभी ब्लिंक हो रही है पहले यह ब्लिंक नहीं हो रही थी तो वापिस से हम DSO से चेक करेंगे कि यहाँ पर पल्स इसने आउट देनी शुरू की या नहीं दी एरर गिंते हैं दो तीन चार पाच छे साथ आठ नौ दस यारा बारा तेरा चौदा पंद्रा सोला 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 टाइम तो सोला टाइम किसी और चीज़ का एरर इसमें है तो यहाँ पर साथियो आप देखेंगे कि 16 टाइम ब्लिंक का जो एरर है वो आवडोर यूनिट आवर हाई आवर लो वोल्टेज पोटक्शन है तो वो अलग एरर है सेंसर वाला एरर पहले इसमें 8 टाइम ब्लिंक का था तो यहाँ पर आप देखेंगे 8 टाइम ब्लिंक और डिश्चार्ज टेंपरेचर सेंसर का इसमें एरर था या इसी नहीं काम कर रहे थी अब हम इसकी पल्स देखेंगे वैसे जुरुरत नहीं है लेकिन आपको दिखा देते हैं कि कैसी पल्स इसमें जाती है तो हम DSO रखेंगे और यह आप देख सकते हैं अभी हमने इसमें कुछ किया नहीं है तो यही वाली अभी हम योज कर लेंगे ऐसे connect करके और एक проб अपनी ground पर रखेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पर यह ground है और दूसरी prob हम अपनी यहाँ पर रखेंगे दो नंबर पिन पर दो नंबर पिन से यह register connect है थीक से connect करनी होगी हमे अभी आप देख सकते हैं कि इस तरह की यहाँ पर pulses मिल रही है ये देख सकते हैं कैसी pulses मिल रही है अगर हम इसका time change करेंगे थोड़ा सा कम करेंगे तो ये पल्स थोड़ी हमें इस तरह से दिखाई देंगी देख सकते हैं लेकिन हमें इने इस तरह से देख लेना है कि अब यह है जो हमने आपको पल्स दिखाई है यहां से इस वाले माइक्रो कंट्रोलर से इस वाले माइक्रो कंट्रोलर को सिगनल जा रहे है यह serial data है साथियो यह simple pulses नहीं है यह serial data है आप देख सकते है तो एकदम बढ़िया से यह data अभी जाने लगा है पहले नहीं जा रहा था और sensor का error भी इसका बंद हो गया है तो साथियो आपने देखा आपको किस तरह से इस वाले माइक्रो कंट्रोलर की problem को solve करना है जो छोटा वाला माइक्रो कंट्रोलर है board अभी on है यह छोटे वाले माइक्रो कंट्रोलर को जब भी आप नया लगाएंगे तो flash करना होगा, program करना होगा और कैसे कैसे करना है पूरा process आपको समझाया चेक कैसे करता है DSO के साथ कैसे उसका serial data देखना है यह सबी कुछ आपको detail से समझाया अगर आप अभी तक हमारी वीडियो देख रहे हैं तो इसका मतलब सच मुच में आप PCV Repairing को seriously जीखना चाते हैं और हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं अभी तक वीडियो में बने रहने के लिए आप पूरी वीडियो देखते हैं तभी हमारी मेहनत का फल हमें मिलता है क्योंकि आपको कुछ सिखा पाते हैं अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो आप कॉमेंट करके बताईएगा अगर आप कॉमेंट करके बताते हैं तो उससे हमारे होसले बुलंद होते हैं और हमें और अच्छी अच्छी वीडियो बनाने की प्रेणना मिलती है आप सभी के लिए उमीद है साती हो आपको यह वाली वीडियो पसंद आई होगी फिर मिलेंगे एक अच्छी सी वीडियो लेकर आज की वीडियो में साती हो इतना ही जै हिंद जै भारत